दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pro Kabaddi League के एक और शानदार मुकाबले के बारे में जो कि खेला जाने वाला है Patna Pirates versus Dabang Delhi के बीच में। फ्रेंड, लास्ट मैच में हमने बड़े बदलाव देखे थे दोनों टीमों में, तो क्या स्टार्टिंग सेवन आज के मैच में उतर सकती है, कौन से बदलाव देखने को मिल सकते हैं, रेडर का क्या रोल रहने वाला है, डिफेंडर आज चलेंगे या नहीं चलेंगे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो प्लीज वीडियो के साथ बने रहिएगा। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा इकतीस अक्टूबर यानी कि आज रात को आठ बजे से। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए एक नज़र डाल देते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल स्टार्टिंग सेवन पर। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम की जो लिंक है वो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, जल्दी से जाकर हमें टेलीग्राम पर फॉलो जरूर कीजिएगा। Final team, final update, free entry आपको वहीं पर मिलती है। दोनों टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले खेले गए हैं हेड टू हेड के, वो बीस मुकाबले हुए हैं। बीस में से नौ मुकाबले दिल्ली की टीम ने तो दो नौ मुकाबले पटना की टीम ने जीते हैं। वहीं पर दो मुकाबले टाई हुए थे। अगर लोवेस्ट और हाईएस्ट देखा जाए तो Dabang Delhi ने पटना के सामने हाईएस्ट पैंतालीस किया है, जबकि पटना ने सड़सठ किया है। लोवेस्ट की बात करें तो दिल्ली का लोवेस्ट बाईस रहा है, जबकि पटना का पंद्रह रहा है। अगर मैं बात करूं यहां से दोनों टीमों की स्टार्टिंग सेवन के बारे में कि क्या स्टार्टिंग सेवन उतर सकती है, लास्ट मैच के पॉइंट्स हम देखेंगे, एनालिसिस हम देखेंगे, जैसा कि हम बात करते हैं कि कौन से प्लेयर चल सकते हैं, कौन से प्लेयर फ्लॉप हो सकते हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहां पर आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों यहाँ से जैसा कि सबसे पहले बात कर लेते हैं Patna Pirates की टीम से। Patna Pirates की टीम से शुभम शिंदे तीन मैचों में पांच टेकल पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए, हालांकि उस लाइन में नजर नहीं आए हैं शुभम शिंदे। अयान की बात करूँ तीन मैचों में सिर्फ ग्यारह रेड पॉइंट इनके नाम है। फिर दीपक सिंह तीन मैचों में छह टेकल पॉइंट एवरेज प्रदर्शन कह सकते हैं। देवांग ने तीन मैचों में अड़तीस टेकल रेड पॉइंट अपने नाम किए, काफी अच्छी फॉर्म कही जा सकती है देवांग की। फिर गुरदीप की बात करें तीन मैचों में सिर्फ तीन टेकल पॉइंट है। संदीप कुमार तीन मैचों में सिर्फ पांच रेड पॉइंट है। तो वहीं पर अंकित ने तीन मैचों में तेरह, कह सकते हैं कि अकेला बंदा चल रहा है डिफेंस सेक्शन में, वो चल रहा है अंकित जागलान, जिसने तीन मैचों में तेरह टेकल पॉइंट, तो वहीं पर देवांग ने तीन मैचों में अड़तीस टेकल रेड पॉइंट अपने नाम किए। अगर पॉइंट्स के आधार पर लेना चाहो तो दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें एनालिसिस के आधार पर हम देखें, अब फिर लास्ट मैच में चेंजेस भी हुए थे, बड़े बदलाव हमने देखे थे, उसी के अकॉर्डिंग अपनी टीम बनाएंगे। फिर से कोई बदलाव होते हैं तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। अब ज्यादातर जो रेड है वो आशु मलिक कर सकते हैं, जिन्हें हमने देखा है कि काफी लंबे समय से देखा जाए, पिछले सीजन में भी हमने देखा था अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे, तो उनके सामने होंगे अंकित जागलान और यहां से आएंगे शुभम शिंदे। हालांकि दोनों बेहतरीन डिफेंडर कहे जा सकते हैं, तो ये कड़ी टक्कर होगी आशु मलिक के लिए। हालांकि आशु मलिक एक बेहतरीन ऑलराउंडर है। फिर हम बात करें, हालांकि मैं रेडर कह सकता हूं इस सीजन में आशु मलिक को। फिर हम बात करें यहां से, जब अंकित आशु मलिक यहां से आएंगे तो दीपक सिंह जैसे बेहतरीन डिफेंडर भी होंगे, तो जो तिकड़ी है डिफेंस की वो टूट पड़ सकती है आशु मलिक पर। अगर आशु मलिक को जल्दी बाहर किया जाता है रेडिंग सेक्शन से तो भैया फिर टीम में Dabang Delhi के आने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि दूसरा कोई बेहतरीन रेडर नजर नहीं आता। फिर विनय और आशीष जरूर है, लेकिन उस लेवल के रेडर नहीं है, तो दिल्ली की टीम यहां पर थोड़ी सी कमजोर नजर आ रही है।
इन तीन डिफेंडर के सामने। फिर देखा जाए अगर टीम को जरूरत पड़ती है, अगर ये प्लेयर यहाँ से रेडिंग करते हैं तो ज़्यादा सामने होंगे शुभम शिंदे, जो कि इजीली इनको आउट कर सकते हैं। और वहां पर अंकित जागलान, हालांकि आशु ये जो कॉम्बिनेशन होगा, ये जो टक्कर होगी फिफ्टी फिफ्टी कही जा सकती है। लेकिन यहाँ से जब गुरदीप सागवान आएंगे, क्योंकि सामने कोई बड़ा रेडर नहीं है, तो अच्छे पॉइंट गुरदीप को भी मिल सकते हैं, शुभम शिंदे को भी मिल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं पटना का डिफेंस इस मैच में अगर बड़े बदलाव नहीं होते हैं तो मैं कह रहा हूँ पटना आज चल सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन क्या देवांग चलेंगे या फिर आयान चलेंगे, ये हम आगे देखने वाले हैं। सब्स्टिट्यूट पर क्या टीम खेलेगी? सब्स्टिट्यूट में अगर आप देखें यहाँ पर सुधाकर एम का नाम है, जहाँ फिर यहाँ से हम बात करें अच्छे प्लेयर की हम बात करेंगे तो बाकी तो कोई खास नज़र नहीं आ रहा है मुझे प्लेयर। हम बात कर लेते हैं यहाँ से डायरेक्टली। कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो मैं डबल राइट करके बताऊंगा, अगर वो स्टार्टिंग सेवन में खेलते हैं या फिर सब्स्टिट्यूट में खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट कौन से हो सकते हैं लास्ट सीजन के आधार पर और अनुभव के आधार पर यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। सुधाकर एम लास्ट सीजन में इन्होंने 19 मुकाबलों में 103 रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। फिर मीतू शर्मा 22 मैचों में सिर्फ सत्तावन रेड पॉइंट थे इनके नाम। संदीप कुमार 20 मैचों में छियासी रेड पॉइंट थे इनके नाम। दीपक सिंह चौदह मैचों में तैंतालीस टेकल पॉइंट। दीपक सिंह को मैं डबल राइट कर सकता हूं क्योंकि इनका काम अमूमन हमने अच्छा ही देखा है। फिर गुरदीप की हम बात करें 16 मैचों में उनतीस टेकल पॉइंट इनके नाम थे। शुभम शिंदे बाईस मैचों में बासठ टेकल पॉइंट, मतलब शुभम शिंदे का भी हम कह सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि डिफेंस में शुभम शिंदे चल सकते हैं, दीपक सिंह चल सकते हैं, अंकित जागलान को भी मैं राइट करना चाह रहा हूँ। हालांकि लास्ट सीजन आप देखोगे तेईस मैचों में छियासठ टेकल पॉइंट, तो क्यों ना किया जाए। जो एनालिसिस बोल रहा है वही लास्ट सीजन के प्लेयर भी बोल रहे हैं, आप देख सकते हो। फिर देवांग की हम बात करें, देवांग ने लास्ट सीजन में इनको ज़्यादा मौके नहीं दिए गए थे, लेकिन अभी कह सकते हैं कि प्रॉपर या मेन रेडर के तौर पर खेल रहे हैं देवांग। फिर यहाँ से हम देखें जन कुंडली को मौके नहीं मिल रहे, एक टाइम के अच्छे प्लेयर हुआ करते थे जन कुंडली। फिर बाकी तो कोई खास ऑप्शन हमें नजर नहीं आता है। देख लेते हैं यहां से। और फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको बताया कि लास्ट मैच में बड़े बदलाव थे दबंग दिल्ली की टीम से, कुछ बड़े रेडर बाहर थे, इंजरी इशू की वजह से किसी को रेस्ट दिया गया था, तो ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहने वाला है क्या टीम से टीम फिर से बड़े बदलाव करेगी। तो यहाँ से दबंग दिल्ली की टीम से अगर मैं बात करूँ तो ब्रिजेंद्र जिन्होंने चार मैचों में सिर्फ चार टेकल पॉइंट लाकर दिए हैं, विनय दो मैचों में तेरह रेड पॉइंट इनके नाम है, नितिन पवार अभी तक कंसिस्टेंट रहे हैं पांच मैचों में आठ टेकल पॉइंट, फिर आशु मलिक कंसिस्टेंट रहे हैं पांच मैचों में चौपन रेड पॉइंट, फिर संदीप की बात करें दो मैचों में छह टेकल पॉइंट, अच्छा काम है संदीप का। फिर आशीष ने चार मैचों में सिर्फ तीन टेकल पॉइंट, और यहां से हम बात करें रिंकू नरवाल सिर्फ एक मैच के लिए दो टेकल पॉइंट। रिंकू नरवाल अनुभव के आधार पर देख सकते हो बहुत बड़ा प्लेयर है रिंकू नरवाल। आशु मलिक अच्छा काम कर रहे हैं, नितिन पवार, बाकी भैया बहुत बड़े चेंजेस आज फिर से दबंग दिल्ली की टीम में हमें देखने को मिल सकते हैं। लास्ट मैच में हम कह सकते हैं कि मौके दिए गए थे, लेकिन इस मैच में बदलाव हो सकते हैं। तो अभी प्रॉपर फाइनल टीम बन ही नहीं सकती जब प्लेयर ही पता नहीं कौन सा खेलेगा स्टार्टिंग सेवन में, क्योंकि इतने बड़े बदलाव कर दिए लास्ट मैच में, तो सोचने वाले, अगर यही खेलते हैं तो भैया दबंग दिल्ली की टीम बिल्कुल मुझे फ्लॉप नज़र आती है। अब इनके सामने जो रेडर होंगे वो होंगे देवांग और संदीप कुमार, और यहाँ से होंगे आयान। हालांकि सामने वाली टीम के पास भी रेडर नहीं है कुछ खास, तो ये जो मैच है हम कह सकते हैं यंगस्टर पे खेल सकते हैं, हम ये इस तरह से मान के चल सकते हैं। अगर यहाँ से रेडिंग होगी तो रिंकू नरवाल एक बड़ा डिफेंडर है, वहीं पर नितिन पवार थोड़े से कंसिस्टेंट रहे हैं, ब्रिजेंद्र का काम कोई खास लेवल का दिखा नहीं है, तो कह सकते हैं देवांग इस मैच में अच्छे खासे पॉइंट लेकर जा सकते हैं। फिर आयान जब यहाँ से रीडिंग करेंगे तो भैया आयान को कुछ पॉइंट्स मिल सकते हैं। यहाँ पर रिंकू नरवाल को एडवांस टैकल करने के लिए आना पड़ेगा। संदीप की फॉर्म अच्छी रही है, तो कहने का मतलब आयान के फ्लॉप होने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं, या फिर कह सकते हैं कि फिफ्टी फिफ्टी चांस है, क्योंकि यहाँ पर इनको पॉइंट्स मिल सकते हैं। एनालिसिस कुछ खास दम नजर नहीं आ रहा है मैच में, फ्रेंकली बोलूंगा कोई मतलब वाला मैच नजर नहीं आ रहा। अगर चेंजेस नहीं होते हैं तो, अगर चेंजेस होते हैं, कुछ बड़े खिलाड़ी खेलते हैं तो वो एक अलग चीज़ हो जाती है। इसीलिए टेलीग्राम पर जुड़ जाना, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी। बहुत बेकार मैच नजर आ रहा है अभी तक का इस सीजन का ये मुझे। अगर हम बात करें सब्स्टिट्यूट प्लेयर के बारे में तो आशीष मलिक चार मैचों में छः टेकल पॉइंट, हो सकता है स्टार्टिंग सेवन में खेले। योगेश चार मैचों में छः टेकल पॉइंट, हो सकता है स्टार्टिंग सेवन में खेले, अगर इंजर्ड नहीं है तो दोनों मेन प्लेयर है, दोनों मेन प्लेयर है, ध्यान रखिएगा दोनों मेन प्लेयर है, अगर स्टार्टिंग सेवन में खेल सकते हैं, अगर इंजर्ड नहीं है तो। फिर विक्रांत है जिन्होंने चार मैचों में तीन रेड पॉइंट अपने नाम किए, और यहाँ पर मोहित, तो ऑप्शन तो बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। लास्ट सीजन की अगर मैं बात करूं यहां से तो आप देखोगे लास्ट सीजन में किसका काम किस प्रकार से रहा है वो भी हम यहां पर चेक करेंगे। इंजरी इशू काफ़ी नज़र आ रहे हैं दिल्ली की टीम में, जैसा कि सबसे पहला ही नाम आता है नवीन कुमार का, जिन पर मैं डबल क्लिक कर सकता हूं, कप्तान उपकप्तान बना सकता हूं, लेकिन लास्ट सीजन में भी ये काफ़ी बार इंजर्ड रहे थे, सिर्फ छः ही मुकाबले खेले थे जिसमें पॉइंट अच्छे दिए थे, सिक्स सेवेंटी वन, इकहत्तर पॉइंट इन्हें देकर गए थे। आशु मलिक सबसे इंपॉर्टेंट है टीम के अभी फिलहाल, अगर ये ही आउट हो जाते हैं तो भैया टीम पूरी तरह से खत्म नजर आती है। तेईस मैचों में दो सौ छिहत्तर रेड पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए थे लास्ट सीजन में। फिर आशीष 18 मैचों में 25 टेकल पॉइंट है। नितिन पवार को लास्ट मैच लास्ट सीजन में मौके ज़्यादा नहीं मिले थे, हालांकि इस सीजन में अच्छा काम कर रहे हैं। विक्रांत, योगेश और आशीष दोनों आज स्टार्टिंग सेवन में खेल सकते, तीनों स्टार्टिंग सेवन में खेल सकते हैं। स्पेशली योगेश और आशीष को तो खेलना ही चाहिए। और आप पॉइंट्स भी देखोगे तेईस मैचों में चौहत्तर टेकल पॉइंट, उन्नीस मैचों में अड़तालीस टेकल पॉइंट, दोनों को लास्ट मैच में रेस्ट दिया गया था या कह सकते हैं सब्स्टिट्यूट खिलाया गया था, ये हम मान के चल सकते हैं, मतलब स्टार्टिंग सेवन में नहीं थे। बाकी तो हम देखेंगे ब्रिजेंद्र चौधरी का भी ऑप्शन है, मतलब टीम बिल्कुल भी मुझे अच्छी नज़र नहीं आ रही। हाँ, रिंकू नरवाल एक बड़े प्लेयर जरूर है, लास्ट सीजन में सिर्फ छः ही मुकाबले खेले थे, हालांकि इन्होंने और सत्रह टेकल पॉइंट लाकर दिए थे। अगर आशु मलिक को छोड़ दिया जाए तो कोई भी प्लेयर मुझे पसंद नहीं आ रहा है दबंग दिल्ली की टीम से, अगर बदलाव नहीं होते हैं तो। अगर हम बात करें यहाँ से टॉप पिक्स के बारे में दिल्ली की टीम से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं? आशु मलिक, संदीप और नितिन पवार, ये तीन प्लेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वहीं पर पटना की तरफ से देवांक, अंकित और शुभम शिंदे, ये तीन प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। टीम में बड़े बदलाव नहीं होते दिल्ली की, तो भैया पटना के जीतने के चांसेस सिक्सटी फोर्टी के रेशियो हम कह के चल सकते हैं। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है, जो एनालिसिस में हम प्लेयर देखते हैं जिनके चलने के चांसेस होते हैं हम उन्हीं को लेते हैं, न कि हम तुक्के से प्लेयर को अपनी टीम में पिक करते हैं। फिर नहीं चलते वो एक अलग चीज़ हो जाती है। तो यहाँ से आप देखेंगे डिफेंस सेक्शन में शुभम शिंदे और देवांग दोनों पटना पायरेट्स के मैंने डिफेंडर यहाँ पर लिए। योगेश खेलेंगे तो हंड्रेड परसेंट लेंगे हमारी टीम में, लेकिन लास्ट मैच में नहीं थे स्टार्टिंग सेवन में, ना ही आ, फिर आप आशीष को लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। फिर हम देखें यहाँ से एस देशवाल जो कि ग्रैंड लीग पिकअप के लिए बन सकते हैं। फिर यहाँ से विक्रांत का भी ऑप्शन है, लास्ट मैच में नहीं खेले थे। तो काफ़ी प्लेयर ऐसे थे दबंग दिल्ली के जो लास्ट मैच में नहीं खेले थे। तो फिलहाल तो मैंने यहाँ से दीपक सिंह को लिया है और शुभम शिंदे को लिया है, लेकिन अगर योगेश खेलते हैं तो योगेश को आप लेकर चल सकते हैं। आशीष अच्छा ऑप्शन है, आशीष को आप लिया जा सकता है। तीन हमने ऑलराउंडर लिए हैं जिसमें हमने अंकित को लिया है, नितिन पवार को लिया है और रिंकू नरवाल जो बारह परसेंट लोगों की टीम में, मैं अपनी टीम में रिंकू नरवाल को लेकर चलूंगा। फिर यहाँ से आप देखें ये आशीष मलिक, ये लास्ट मैच में ये भी नहीं खेले थे। फिर यहाँ से गुरदीप का ऑप्शन है, गुरदीप एक बड़ा प्लेयर है, पटना की फेवर में टीम बना रहे हो तो गुरदीप को जरूर अपनी टीम में लीजिएगा। फिर यहाँ से हम देखें विनय का, विनय वीरेंद्र है तो ब्रिजेश, ऑप्शन बहुत सारे नजर आ रहे हैं, लेकिन फिलहाल हमने रिंकू नरवाल, नितिन पवार और अंकित को अपनी टीम में जगह दी है। दो रेडर हमने लिए हैं, एक तो हमने आशु मलिक को लिया है, नवीन कुमार इंजरी से जूझ रहे हैं, शायद ना खेलें इस मैच में। फिर हम बात करें यहाँ से, हाँ, अगर नवीन खेलते हैं तो टॉस के बाद देखेंगे एम सुधाकर को मौका दिया जा सकता है, Sandeep Kumar grand league pick बन सकते हैं, मितु महेंद्र को मौके मिल नहीं रहे हैं और यहीं से देवांग ने अच्छा काम किया है एक दो मैचों में। फिर बाकी तो कोई खास ऑप्शन हमें यहाँ से अयान जो है, जो कि रिस्की वाली पटना वाले की टीम में आप जो रिस्क वाली जो टीम होती है उसमें आप जरूर लीजिएगा। फिलहाल बहुत बेकार मैच नजर आ रहा है मुझे, मैं फ्रेंकली बता रहा हूँ आज का अभी तक की कबड्डी सीजन का मुझे सबसे बेकार मैच यही नजर आ रहा है। तो फिलहाल मैंने देवांग को लिया है और यहाँ से मैंने आशु मलिक को लिया है। कप्तान उपकप्तान की बात कर लेते हैं। कप्तान जो मेरे होंगे वो होंगे आशु मलिक, उपकप्तान मेरे होंगे वो होंगे अंकित। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। आशु मलिक को हमने लिया है, अंकित हमारी टीम में आ गए, शुभम शिंदे, नितिन पवार, दीपक सिंह, रिंकू नरवाल और देवांग को हमने लिया। फ्रेंड्स इस मैच में कुछ बड़े बदलाव हमें देखने को मिल सकते हैं। बाकी फाइनल टीम टेलीग्राम पर आएगी, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाकर हमें टेलीग्राम पर फॉलो जरूर कीजिएगा, वहाँ पर फ्री एंट्री मिल जाएगी, वो भी ज्वाइन कर लेना। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी से लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर बढ़ेगा। Thank you very much.